बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Acquit Undertrial में आपका इस्तकबाल है। आज हम फिर एक Begunah Qaidi का ज़िक्र करेंगे। आप जानते हैं कि पिछले वीडियो में हमने Dr syed wasimuddin के बारे में बताया था कि किस तरह महाराष्ट्र पुलिस ने चार झूठे मुकदमे उन पर कायम किए थे। 1998 का एक केस किस तरह से वो बाइज़्ज़त बरी हुए उसका ज़िक्र हमने किया था। आज हम उनके दूसरे केस पर बात करेंगे जो सन 2001 में पुलिस ने उन पर लगाया था। पुलिस का कहना है कि 27 सितंबर 2001 को मरकज़ी हुकूमत ने Student Islamic Movement of India यानी SIMI पर पाबंदी आयद कर दी और पाबंदी लगने के बाद खामगांव बुल्डाना महाराष्ट्र के दो लोग फ़रार हैं जो कि SIMI के एक्टिव मेंबर हैं। पुलिस ने इल्ज़ाम लगाया कि Dr wasimuddin और एक दूसरा शख्स जिसका नाम अब्दुल नाजिम है, उन दोनों को फ़रार डिक्लेयर करते हुए उनके ख़िलाफ़ एफ़ आई आर दर्ज की गई। शिवाजीनगर पुलिस स्टेशन के पुलिस इंस्पेक्टर मोहन क्षीर सागर ने एफआईआर लिखी। पुलिस इंस्पेक्टर का कहना है कि इन दोनों के फ़रार होने के बाद एफआईआर दर्ज की गई और यूएपीए लगाकर सेक्शन 10 और सेक्शन 13 के तहत इन पर मुकदमा कायम किया गया और गवाहों के बयानात के मद्देनज़र कुछ नए नाम सामने आए और कुल 9 मुस्लिम नौजवानों पर यूएपीए का केस बनाया गया, जिनके नाम ये है: सैयद वसीमुद्दीन, सैयद जाफ़रुद्दीन, अब्दुल नाजिम, अब्दुल फ़हीम, शेख शरीफ, शेख काजिम, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद शफ़ी, मोहम्मद समीर, मोहम्मद शफ़ी, मोहम्मद सिद्दीक, अब्दुल वहाब, मोहम्मद हारून, मोहम्मद गयासुद्दीन, सैयद फ़ज़ीउद्दीन, जाफ़रुद्दीन, रायार अहमद, रफ़ीक अहमद। ये सब खामगांव बुल्डाना के रहने वाले हैं। इन 9 मुस्लिम नौजवानों पर यूएपीए लगाया जाता है और इनके ख़िलाफ़ अदालत में चार्जशीट पेश की जाती है। पुलिस का कहना है कि दोनों मुलजिम यानी Dr wasimuddin और अब्दुल नाजिम के घर की तलाशी ली जाती है। वो घर पर मौजूद नहीं है, लेकिन उनके घर से SIMI literature और SIMI documents बरामद होता है। पुलिस का इल्ज़ाम है कि बैन लगने के बावजूद ये लोग SIMI के मेंबर रहे और SIMI की कार्रवाइयाँ, सरगर्मियाँ अंजाम देते रहे। इन नौ मुलजिमीन का कहना है कि वो बेगुनाह है और पुलिस ने उन पर झूठा केस बनाया है। अदालत में केस साबित करने के लिए पुलिस चार गवाहों को पेश करती है। मुकदमा कुल सात साल से ज़्यादा अदालत में चलता है और हमारी अदालत एक गवाह के इंतज़ार में छः सौ अड़सठ दिन तक बैठती है और एक गवाह की गवाही रिकॉर्ड करने के लिए छः सौ अड़सठ दिन लग जाते हैं, जबकि उस गवाह की गवाही के लिए सिर्फ आधा घंटा काफ़ी था। इन नौ मुस्लिम नौजवानों के ख़िलाफ़ UAPA के तहत जो सैंक्शन ऑर्डर हुकूमत की तरफ से लिया गया था, उस सैंक्शन ऑर्डर में सेक्शन 13 मौजूद नहीं था। सिर्फ सेक्शन 10 के तहत इन पर मुकदमा चलाए जाने की इजाज़त दी गई थी। आप जानते हैं कि सेक्शन 10 में ये बात है कि बैंड ऑर्गेनाइजेशन के बावजूद उसका मेंबर होना और सेक्शन 13 में ये बात है कि बैंड ऑर्गेनाइजेशन के बावजूद गैर कानूनी सरगर्मियाँ जारी रखना। अदालत में पुलिस ने कबूल किया कि 27 सितंबर को हुकूमत ने जो SIMI पर पाबंदी लगाई है, उसके बाद मुसलसल पाँच दिन तक के इन लोगों ने SIMI के नाम पर कोई एक्टिविटी नहीं की। उसके बावजूद पुलिस ने इनके ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज कर दी। अदालत में पुलिस ने कबूल किया कि बैन लगने के बाद प्रोसीजर जो लीगल है, आवाम को बैन के बारे में बताने के बारे में या इन मुलजिमीन को बैन के बारे में आगाह करने के बारे में पुलिस ने उस प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया। किसी मकामी अखबार में बैन की कोई न्यूज़ नहीं छापी गई और लाउड स्पीकर से ऐलान नहीं किया गया कि SIMI बैन है और इसकी सरगर्मियाँ अंजाम ना दी जाए। उसके बावजूद इन पर UAPA के तहत मुकदमा कायम किया गया। पुलिस ने जो दावा किया है कि इन दो मुलजिमीन के घर से SIMI डॉक्यूमेंट्स बरामद हुआ है, वो अखबारात के आर्टिकल्स है और सारे के सारे उर्दू में है। जिस शख्स ने, जिस पुलिस वाले ने ये आर्टिकल ज़ब्त किए और जिस पंचों के सामने पुलिस ने ज़ब्त करने का दावा किया है, उनमें से कोई भी उर्दू नहीं जानता। उसके बावजूद इनका ये दावा है कि ये SIMI डॉक्यूमेंट्स है। वो ये कैसे इस नतीजे पर पहुँचे कि वो SIMI डॉक्यूमेंट्स है, जबकि वो उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानते। पुलिस ने अदालत में इस बात को भी कबूल किया कि जिस वक्त उन दोनों के घर की तलाशी ली जा रही थी और सो कॉल्ड SIMI डॉक्यूमेंट्स ज़ब्त किए जा रहे थे, उस वक्त पुलिस के पास SIMI बैन का कोई हुक्मनामा मौजूद नहीं था। जिस पंच के सामने SIMI डॉक्यूमेंट्स ज़ब्त करने की बात की गई है और अदालत में जिसे पेश किया गया, उस पंच ने अदालत में गवाही देते हुए कहा कि उसके सामने कोई पंचनामा रिकॉर्ड नहीं किया गया और उसके सामने कोई SIMI डॉक्यूमेंट्स ज़ब्त नहीं किए। साफ जाहिर है कि पुलिस ने ये सारे फ़र्ज़ी डॉक्यूमेंट्स उन मुलजिमीन पर प्लांट किए, गलत पंचनामा बनाया और बाद में पंचों की साइन उस पर ली गई। दफाई वकील ने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का एक जजमेंट अदालत में पेश किया और ये कहा कि मुलजिमीन की गैर मौजूदगी में उनके घर से बरामद हुई चीज़ें उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं की जा सकती, लेकिन अदालत ने उस मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के जजमेंट को मानने से इनकार कर दिया और ये दलील दी कि दोनों केसों में बहुत फ़र्क है। पुलिस ने Dr wasimuddin के घर से जो कागजात बरामद करने का दावा किया, उसमें कुछ खुतूत भी है। अदालत ने महसूस किया कि वो खुतूत SIMI के दिल्ली ऑफिस से Dr wasimuddin को भेजे गए थे और उन दोनों के दरमियान करस्पॉन्डेंस हुआ था। अदालत ने ये कहा है कि ये निजी खुतूत है और इसको फोर्ज करके प्लांट नहीं किया जा सकता। इन निजी खुतूत की बुनियाद पर अदालत ने ये नतीजा अख़ज़ किया है कि Dr wasimuddin SIMI के मेंबर रहे हैं और उसके लिए काम करते रहे हैं। अदालत ने इस बुनियाद पर Dr wasimuddin को सज़ा दे दी।
अदालत ने मुलजिम नंबर दो से मुलजिम नंबर नौ यानी कुल आठ मुलजिमीन को इस केस से बाइज़्ज़त बरी कर दिया, लेकिन Dr syed wasimuddin को एक महीने की सज़ा बामुशक्क़त और दो सौ रुपये जुर्माना आयद किया। अदालत ने कबूल किया कि तलाशी कानून के मुताबिक नहीं ली गई है, लेकिन वही अदालत तलाशी के दौरान जो चीज़ें ज़ब्त की गई थी उनकी बुनियाद पर Dr wasimuddin को सज़ा देता है। ये अजीब मामला है। अदालत ने ये बात तस्लीम की है कि बैन लगने से लेकर के एफआईआर दर्ज होने तक के किसी भी मुलजिम ने SIMI के लिए कोई इलीगल एक्टिविटी नहीं की है। अदालत में ये बात भी साबित नहीं होती कि ये कभी SIMI के मेंबर रहे हैं या SIMI की एक्टिविटी करते रहे हैं, लेकिन सिर्फ खतूत की बुनियाद पर Dr syed wasimuddin को अदालत ने सज़ा दे दी। ये मुकदमा कुल दो हज़ार छः सौ पचहत्तर दिन तक के अदालत में चलता है और अदालत आठ मुलजिमीन को बाइज़्ज़त बरी कर देती है, लेकिन एक ख़त की बुनियाद पर Dr wasimuddin को सज़ा दे देती है। मामला यहाँ नहीं रुकता, मामला सेशंस कोर्ट में पहुँचता है, वहाँ भी Dr syed wasimuddin को सज़ा मिल जाती है और हाई कोर्ट में पहुँचता है और हाई कोर्ट से Dr syed wasimuddin इस केस से बाइज़्ज़त बरी हो जाते हैं। अगले वीडियो में हम सेशंस कोर्ट और हाई कोर्ट के उन जजमेंट्स पर बात करेंगे। सवाल यह है कि एक पढ़े लिखे डॉक्टर के घर से फ़र्ज़ी खतूत बरामद करके यूएपीए के ज़रिए उसको सज़ा देने में पुलिस कामयाब हो जाती है और हम जानते हैं कि हमारी पुलिस किस तरह से फ़र्ज़ी चीज़ें प्लांट करती है। खतूत तो एक छोटी चीज़ है, हमारी पुलिस आरडीएक्स, हथियार और बड़ी बड़े एक्सप्लोसिव मटेरियल भी प्लांट करके लोगों को सज़ा दिलाने में माहिर है। ये बहुत ही अफसोस का मकाम है। शुक्रिया।